next question is question number 5 look at the pictures given below and give the answers of the following questions यह तीन figures दियो है A, B and C ठीक है figure 1 है जो A है जो वो की बॉइड शेप है दूसरा figure prism shape का है और यह hexagonal prism है यह hexagonal shape का है अब कहता है which figure has the smallest number of faces अब पहले एक बड़ देख लेते हैं A में कितने faces होंगे? A की बॉइड है हमने कर लिया था faces कितने होते हैं क्योंग में? Six faces होते हैं A's कितनी होती हैं? कितनी होती है, Isis 12 होती है, Corners कितनी होते हैं? 8 होते हैं figure A की सारी चीज़े यह हैं, कितने? faces 6, Isis 12 and Corners 8 figure B में देखिए figure B में faces five to के पीछछी वह हमें नजर नहीं आरहा चार फेसेसस फोर के एंडक कितनी होंगी इसमें एंड़िस कितनी होंगी Six इंडर जणकी Six kilka point Koi dawn吃 ये four a взять उसके बाद सी में देखिए थी इस कितने होंगे Eight A's कितनी होंगी 18 and corners कितने होंगे 12 ठीक है अब आगे question पूछ रखें which figure has the smallest number of faces सबसे कम faces कितने किसमें हैं कौन से figure में figure B में four faces है तो इसलिए सबसे कम किसमें figure B में answer is B figure B या फी B खाली भी लिख सकते हैं how many faces are there in the solid A solid A में कितने faces है six answer is six how many faces and corners are there in solid B solid B में जो B shape है उसमें कितने faces and corners है तो अब देखिए एक बार count करके बता देती हूं मैं faces तो दिखी रहे हैं तीन है यहां पर और एक पीछे है तीन face यहां पर नजर आ रहे हैं और एक face इसके पीछे है ठीक है अब इसकी is देखिए is one two three four five यह वाली six six हैं उधर वाली faces भी इसी में count हो जाएं क्योंकि यह की face है और face उसी पे attach है इनी वाली faces पे है जो यह तीन boundary वाली है तो कितने faces है six faces है और corners यह वाले एक दो तीन चार four है ठीक है बन टू त्री four उसके बाद इसमें देखिए hexagonal shape है इसमें faces आपको कितने एक face यह नजर आ रहा है एक इसके पीछे होगा दो तीन चार पाँच पाँच फेस नजर आ रहे है अब देखिए कैसे इसके यह जो तीन है ना ऐसे तीन पीछे भी होगे faces तो तीन और तीन त्री और थ्री six हो गए और एक यह हो गया और एक इसके पीछे हो गया ठीक है six और उपर वाला seven और एक नीचे वाला eight eight faces है इसके इस इस को काउंट करने के लिए देखिए यहां पर इसको पहले यह वाले काउंट करिए one two three four five six यह six होगी इस उसके इलावा उपर भी six होएंगी इस ऐसे यह जो यह बीच वाली है ना one two three four और दो पीछे होंगी five and six बीच में भी six होएंगी ठीक है six is is उपर होंगी six उपर वाली में होंगी और six नीचे होंगी और six बीच में होंगी तो total is is six three जा 18 18 हो जाएंगी और corners कितने होंगे corners 12 होंगे क्यों होंगे क्योंकि six corners देखो नीचे नज़रा रहे हैं one two three four five and six ऐसे six उपर भी होंगे तो इस तरह से corners होगे